संत परम हितकारी जै हो पच्छ भूज मां खूब विच्रण करता त्या सुथार परिवारों मां तैमने सत्संक रावयो हतो एटलेज ते वो सुथार ना गुरु तरीके पंकाता हता नागजी भाई सुथार अने देवशी भाई सुथार ना परिवार मां सत्संक थयो नाग जी भाई अने रूपा भाई थकी बैप पुत्रों थया हेरजी भाई अने सुन्दर जी भाई बनने पुत्रों ने रामानन स्वामी नो योग थयो तैमना धाम गमन पछी आ भाईयों ने श्रीहरी मापण एविज पृती बंधाई गई श्रीहरी ज्यारे ज्यारे भुजबदारता त्यारे हिर्जी सुथारनी मेडिये उतरता एक वार श्रीहरी हिर्जी भाई ने त्यां उत्रे आहता ते वखते त्यां अफिर्णनों बंधानी एक बावो आवेो ते समाधीनों ढौंग करीने बैठो श्री हरिये हिरजी भाई ने पूछिऊं आश्चू करे छे महाराज एना कहवा मुझब एने आवी समाधी लागी जाए छे समाधी नो महिमा जनाब वा माटे श्री हरिये ते समये त्यां बैठेला लाधी भाई ने द्रश्टी द्वारा समाधी करावी पची कहिँ आ समाधी साची छे परन्तु त्यां बैठेला सव ने पिला ढोंगी बावानो महिमा हतो इतले श्री हरिये साची समाधी नो दर्शन कराव वा माटे त्यां बढती सगडी माधी चिपिया वडे अंगारो लिधो अने लाधी बाई ना हाथ ना काड़ा उपर मुक्यो आथी ते बाई नो काड़ू खट-खट थवा लाग्यू पची श्री हरिये ते प्रमाने सडक तो अंगारो ते बावाना काड़ा उपर मुक्वानी बीजाने आग्न्या करी ते सामधी ने बावानी याँखो उगडी गई ने बोलयो हे माहराज तमे तो भगवान छो एम कही श्री हरि ने पगे लागी ने ते त्यांथी जतो रहो पछी श्रीहरिये लाधी बाई ने समाधी माथी जगाडया ने हाथ उपर द्रष्टी करीने साजो करी दिधो पछी श्रीहरिये कहुं अले ब्रह्मचारी तो ढौंगी हतो एम कही श्रीहरिये साचा खोटानो भेद सो ने समझावयो हिर्जी भाई ना मोटा दिकरा रंचोड भाई ने क्षय रोग लागू पड़े हतो तेमनी स्थिती गंभिर बनी क्यारे हिर्जी भाई ये श्रीहरी ने विरंती करी के आप घरमा अंदर पधारी तेने दर्शन आपो श्रीहरी ओरडामा पधार्या रंचोड भाई ने माथे हात फेरवयो अने कहूं भगवाननों बजन करवूं अने हिम्मत राखवी पन हिर्जी भाई ना मुख उपरनों दुख श्रीहरी कली गया ने दया करीने कहूं हिर्जी भाई रंचोड नी खरेखरतो आवर्दा पूरी थाई छे पन अमे ते वधारी दईये छी मांगी माथी हवे ते बैठो थाशे पन एने वधारे बजन करवा कह जो आ सांभडी बाब दीकरों बनने गड़गडा थेई गया आम श्रीहरी ये हिर्जी भाई ने अदभुत पर्चो आपयो श्रीहरी ये बादराथी पत्र लखी अढ़ार जणने परम हंसनी दिक्षा लई भूज ते ड़ावया हता ते आवया त्यारे श्रीहरी ये तेमने सामे जई दंडवत करया अने सव ने भेटया एम खूब राजी पो दर्शावयो पची उतारे आवी हिर्जी भाई ने कहूँ हिर्जी भाई आजे तो कंसार ना आंधन मुकावो आजे या नवा परम हंसोने अने बधाने धारे धारे घी साथे कंसार पिरसवो छे आजना जेवो बीजो कयो शुब दिवस गणाए श्री हरी नी आग्निया प्रमाने हिर्जी भाई ये रसोई तयार करावी श्री हरी पोते जमबा विराजया तंसार जमया अने पची नवा परम हंसोने तथा सव संतो हरी भक्तोंने पोते जाते कंसार अने घी पिरसया जमया पची श्री हरी ये सभा करी श्री हरी ने सौने आज ये आ नवा परमहन सोनों महिमा समझाववो हतो हिर जी भाई सुन्दर जी भाई ने घनीवार कहता के जैने खावा न मले, रहवा घर न होई, तेवा साधू थाए आपणने शानी कमी ना छे माटे महराज कदाच साधू थवा कहे तो पन साधू तो नज थवू श्री हरी ये आ जान्यों हतो तेमने समझाववू हतों के जैना अंतरमा आ संसार ना बंधन मा थी छूटी मोक्षनी तिव्र इच्छा होई, जैने पोताना इष्ट देवनो अप्रतिम महिमा होई ते राज्यनू के मोटाईनू बंधन छोडीने संसार नो त्याक करीज दे परन्तु जैना अंतरमा जग मोटाई होई, तेना थी मोक्ष मारगे चाली शकायज नही एक वकषत श्रीहरी मान कुवे थी भूज आवया, ने पादर माथीज बारो बार बीजे गाम जवानों विचार करता हता मान कुवाना अदा भाई साथे हता, तेमने ततकाल गाममा हिरजी भाई ने समाचार मोक्लया ते सामड़ी ने गंगा राम सुन्दर जी ने लई हिरजी भाई आवया, ने श्रीहरी ने पगे लागी ने कहवा लागया हे माहराज गाममा पधारो, श्रीहरी कहे अमे गाममा नहीं आविये दो वाखते हिरजी भाई तता सुंदर भाई स्रीहरी ना हाद जाली ने पराणे गाम्मा ले चालया। ते चौक मा आव navy त्यारे स्रीहरी कहे हवे आमे तमारे त्यान आवशू, हाथ मुकी दिओ। इतली तैमने हाथ मुकी दिधा ने स्रीहरी हिरजी भाई ने घैर पधारया हेरजी भाई ना गरनाये थाल करयो ते श्रीहरी जम्या ने बैदिवस्त्यां रोकाया आवो श्रीहरी प्रत्ये हेरजी भाई ने प्रेम हतो श्रीहरी भुजमा बिराचता हता कथा वारता दर्म्यान हेरजी भाई ने संबोधी ने श्रीहरी ये कहुँ ग्रुहस्ते पोतानी आवकनो दश्मो भाग भगवानने अरपन करवानो शास्त्रमा कहो छे ते प्रमाने आफवोच जोईए नहीं तो ग्रुहस्तने पंच पाप लागे छे तैनों जे निवारन नथी करतो तैने ते पाप दिवसे दिवसे दस गणों वदे छे अमें तमने आवाज जो कही देखाड़िये नहीं तो अमने पाप लागे बदू भगवान नुछे माटे भगवानने आपने शूँ आपी शकिये एम विचारी ने जे भाग ना काड़े तैने कृतग नी समझवो श्री हरिये अंतर्यामी पणे आवात करी कारण के हेरजी भाई एवू कहता महराज ज्या सुधी भुजमा रहे त्या सुधी सव माटे जड़नी सेवा हूं करिश बदू भगवान नुछे एम ने आपने आपना राकोन आ संदर्बने लक्षमा लई श्री हरिये कहूं हरी ने तो काई जोईतू नथी परन्तु हरी ने माटे भक्ती भावनी रीत जानी ने ताइक सेवा करतो रहे छे तेज समझनो गणाए तमे मोटा हरी जन थाई ने सत्संगनी रीत जानता नथी माटे तमारू जड़ हवे आमे नही लईये अंत समे तो हरी साथेज काम पडशे रीत जान्या विदा धाम दूर रह शे संत हरी जनो पन तमारू जड़ हवे नही ले रीत प्रमाने चालशो त्यारे भगवान प्रसन थशे हिरजी भाई ने आशब्दो अंतरमा लागी गया तेमने पोताना अग्ञान अंगे श्री हरी नी क्षमा मांगी अने श्री हरी नी मर्जी मुझब सिवा करी समवत अडार सो चोंसट मा श्री हरी कच्छ मा विच्रण करवा निक्लया प्रथम मान्डवी पधार्या भुच्थी हिरजी भाई अने सुन्दरजी भाई बनने अगाउथी व्यवस्ता करवा आवी गया हता मान्डवी मा अद्वैत ग्ञ्ञानी खईयो रहतो हतो तेने आ बनने भाईयोंने कहुँ जुओ कारभारी स्वामी नाराणने तमों भगवान कहो छो पन तेमनों भगवान पणू अमें उतारी लईशू भले ते ओव आवे अमारी पहुच प्रमाने अमें तेमनी अने संगनी सेवा करशू पन ते पहला तेमने अमने तेमनों भगवान पणू बतावूं जोशे सुन्दरजी भाई अने हिरजी भाई आ सांबडी टाड़ा थे गया तैमने थैयों के आ खईयो महाराज ने जरूर हैरान करशे परन्तु श्री हरीये एवो चमतकार बतावे के खईयो श्री हरीनो आश्रित थे गयो आ प्रभाव थी बनने भाईयों ने श्री हरीनो अपार महिमा समझायो समबत अढ़ार सो चांसट मा भुज नगर मा हेरजी भाईना संकल्प प्रमाने श्री हरीये अन्नकूट नो उत्सव करयो आ उत्सव मा देश देशांतर थी आवेला हरी भक्तोंने पोतानी मूर्तिनो सुखापयों अने सवने वातो करी पोताना पुर्शुत्तम स्वरूपनो सर्वो परी निश्चय करावयो एक वक्त श्रीजी महराज भुज नगर मा हेरजी भाईने घेर रहा आता ते घणाक दिवस रहा त्यारे गामना सारा सारा मानसो पन हेरजी भाईने कहवा लागया स्वामी नारायन जुवान छे ने तमारा बहनो पन जुवान छे ने गाम मा आवी अफवा चाले छे ते ठीक नहीं ते सामढ़ी ने हीरजी भाईने मनमा संशय थायो ने ते बाद जनवा माटे पोते एक दिवस कोई न जाने तैम घरनी मेडी उपर जईने बैठा ने बारिये थी बधू नीचे पोतानी फडी मा जोई रहा हाता तेवामा सवारे दस वागयाने समय हीरजी भाईना बहने आवी ने श्रीहरी ने कहूं चालो जमवा थार तयार थे गायो छे श्रीहरी ये कहूं पाणी लावो स्नान करिये इटले ते बाई त्रामबा कुंडी मा पाणी लावया तयारे श्रीहरी ये स्नान करियूं पची श्रीहरी ने पहरवा सारू ते बाई पिताम बर लावया ते लईने श्रीहरी ये पहरियूं ते वखती हेरजी भाईने श्री हरी नी मूर्ती जिवी अक्षर धाम माँ छे ते वी दिव्य देखानी ते जोई ने तेनो बदो संशय टड़ी गयो श्री हरी जमवा बैठा त्यारे हिरजी भाई नीचे आवी ने श्री हरी ने पगे लागया अने कहूं हे माहराज तमे तो साक्षात पुर्षुत्तम भगवान छो ते तमारा उपर मने खोटो घाट थयो ते मारो अपराद माफ करो श्री हरी ये कहूं हेरजी भाई एमा तमारो दोश न थी आज जगत जेवूं छे ते वाज अमने पण जुए छे ने ते थी तेने तमने कहूं ने तमने एक घाट थयो पण जे अमारा स्वरूपने दिव्य जाने छे तेने अमारी कोई पन क्रिया मा मनुष्य बुद्धियावती न थी ने तेने अमारे विशे खोटा घाट थता न थी ए बात साम्भणी ने पछी हिर्जी भाई ये श्री हरी नो पाको निश्चय करयो श्री हरी कार्याणी मा विराज ता हता कच्च थी हिर्जी भाई श्री हरी ना दर्शने आव्या श्री हरी तेमने जोई बहु राजी थाया पछी कहूं हिर्जी भाई आटले छेटी थी आववानों दाखडों बहु करेो हिर्जी भाई ये कहुँ महराज आप कच्चमा घणा वरस्ति पधार्या नथी एटले आपना प्रत्यक्ष दर्शन नी तान रोकी शक्यों रही श्री हरी ये कहुँ जेम छेटूं पड़े तैम दर्शन नी तान वधो रहे प्रेम पण वधे माटे आव्या छो तो हवे पूरे पूरो लाब लईने जजो हिर्जी भाई राजी पे रोकाई गया नित्य कथा वारता थती एक वार कथा प्रसंगे श्री हरी वात करवाला गया आप प्रुत्वी पर अमे प्रगट हशूं त्या सुधी अधर्मनों जोर लेश मात्र चाल शे नही अमारी आगल अधर्म थर थर द्रुजे छे सूर्य आगल अंधारू केविरीते टकी शके हिर्जी भाई कहे तमे साची वात कही तमे प्रगट थया छो ते दिवस्थी शर्णे आवेला अपार जीबोनों उद्धार थयो छे पन तमारा पची एवि पुनित कल्याननी रीत केविरीते चाल शे ते कहो त्यारे श्री हरी कहे तमे जे रीते विचारियूं तेनों विचार अमे नित्य करिये छे आज रीते कल्याननों मार्ग अमारा पची पन चालू रहे शे अनितौज अमारूं आ लोक मा आवियूं सार्थक कहवाई ने कल्याननी परंपरा न रहे तो प्रगट थयानों अर्थ रहे नही कल्याननों आवोज प्रभा चाल शे एमा तलभार पन मित्या जान्षो नही कल्यानना प्रभा माटे नियमनी एक सडक अमे बनावी छे बधा शास्त्रो माथी सार रूप मुक्ष परायन वचन चोधी ने ते सडक मा जड़ी दिधा छे अनि तैमा विग्ण रूप अधर में गुरू असत्य पुरुष्णी ओलखान करावी ने कुमार्ग पन देखाडी दिधा छे अनि सत्पुरुष्णा संग रूपी अनुपम मोक्ष मार्ग बतावे उछे तेथी ब्रह्मान रहे त्या सुधी कल्याननों प्रभाच चाल शे अमारा वचन ते अमे छिये हरी जन थाईने सत्संग नी रीत बाहर चाल शे तेनों उद्धार थशे नहीं भगवान अने भगवान ना संतो भक्तों ने जिद दिव्य जान शे अने तेनी सेवा मां क्यारे मन चोर शे नहीं ने पोतानों दोश जोतो रह शे तेनों उद्धार थशे परंतु पोताने अधिक मान शे अने बीजाने तुछ समझ शे ने ते ग्ण्यानी त्यागी ने ध्यानी हशे तो पन तेना कल्यान मा फेर शे संत हरी भक्तना चर्णनी रज पोताने समझे ने निश्क पटवरते तेनू निश्चय मोक्ष थाय शे पुर्शुत्तम बोल्या प्रिते प्रुष्ट त्रोंसो नेवू हिरजी सुथार ने मुर्ती घडवानों ग्ण्यान पणातू एक वार श्री हरीये हिरजी भाई ने बोलावीने कहूं अमे श्री नर नारायननी छाप नारण जी भाई पासे करावी छे ते तमे जोई लेो एम कहीने ते च्छाप मंगावी हिरजी भाई ये ते जोई ने कहूं महराज आतो अमाराज हात नो कसब छे तमारी कृपाथीज नर नारायनना यथार्थ स्वरूपनु आ च्छाप मा आलेखन नारण जी भाई करिश क्या छे नारण जी भाई ना भाई देवराम तथा मारा भाई स्टुंदर जी ना दीकरा राघव जी बनने सुंदर जी भाई पासे थी आ कसब शिख्या हाता देवराम पासे नारण जी भाई शिख्या अने आपनी सेवा मा अमारो कसब काम आवी गयो डबान ना यग नवकते अमें आपना घोडानों काठू बनावी ने लावया हता तेने नाना प्रकारना सोनेरे चित्रों थी अंकित कर्यू हतू अमारो एक कसब पन आपनी सेवामा काम आवी गयो इटलू कहीने हिरजी भाई अटकया पची बोल्या महराज हवे तुमने व्रुद्धा वस्ता आवी छे तिथी काई भारे काम थैशक्तू न थी घडियाल समे करवानों काम करूँ छू अने आपनी दया थी गुजरान सारी रीते चाले छे श्रीहरी तेमनों भाव जोई प्रसन न थाया अने कहूं हेरजी भाई तमारा थकी अने सुन्दर जी भाई थकी कच्च मां सत्संग थायो छे तेज तमारी मोटी सेवा छे माटे अंतर मां ते सेवानों कैफ राखवो तेथी अखंड आनंद अनुभवा शे अने जगतना संकल्पनों बल गटी जशे भुजमा श्री हरी ये मंदिर बांधवानों प्रारंप करावयो तेमा पन हेरजी भाई नुँ मार दर्शन श्री हरी लेता प्रतिष्टा सुधी तेमने पोतानी सेवा आपी आम जीवन ना अंत सुधी हेरजी भाई श्री हरी ना थाईने रहा अने श्री हरी नो अप्रम पार राजी पो प्राप्त करी अक्षर धाम मा गया नौध हिर जी भाई ना मातु श्री नु नाम रुपा बाई हतू पत्निनु नाम अमर बाई हतू तैमने रण छोड देवराम, नारायन जी अने हरी भाई नाम ना चार पुत्रों हता पत्निनु नाम पुण्जी भाई हतू तैने एकच पुत्र हतो तैनु नाम राघव जी हतू पुताना मोटा काका देवशी भाई सुथार पासे थी हिर जी भाई कला का सब शिख्या हता ए जमाना मा हिरजी भाई घडियालना अच्छा काली गरगणा ता हिरजी भाई ना दिकरा देवराम भाई तेमना काका सुन्दर जी भाई पासे थी कला कसब शिख्या हाता देवराम भाई पासे थी तेमना नाना भाई नारायन जी भाई ये विवित कला कसब अने कारी गरीनु ग्ण्यान मेडवियू आ नारायन जी सुथार चितारा अने काष्ट शिल्पी तरीके संप्रदायमा प्रसिद्ध छे तेमने श्री हरीनी गणी मुर्दियों बनावी छे